अभिनेता से नेता बने दिनेश लाल यादव निरहुआ इन दिनों आजमगढ़ में है और होना भी चाहिए जनाब, क्योंकि कुछ ही रोज़ बाद ही तो चुनाव है और चुनाव प्रचार तो करना ही है। तो ऐसे में वो दिन रात एक कर दे रहे हैं चुनाव प्रचार में और उनके सामने जो कैंडिडेट खड़ा है, कभी उनसे उनका बड़ा गहरा याराना था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं धर्मेंद्र यादव की। धर्मेंद्र यादव का नाम जैसे ही अखिलेश यादव ने आजमगढ़ से अनाउंस किया तो दिनेश लाल यादव निरहुआ भड़क गए। उनका कहना था, क्या ज़रूरत है कि घर के सदस्य को ही वो चुनावी मैदान में मेरे खिलाफ उतार रहे हैं, कोई और भी तो मेरे खिलाफ लड़ सकता था, और भी कई यादव हैं, किसी भी यादव को टिकट दे दिए होते, लेकिन धर्मेंद्र यादव को ही क्यों। आपको ये बता देते हैं कि धर्मेंद्र यादव से अच्छी खासी दोस्ती है दिनेश लाल यादव निरहुआ की, और भाई जब दो दोस्त आमने सामने उतरेंगे तो दिनेश लाल यादव निरहुआ जानते हैं कि ये चुनावी रण है, ये जुबानी जंग भी यहाँ बड़ी तेज से होती है, तो कुछ न कुछ ऐसा बयान होगा कि इनके रिश्तों में तलखियाँ आएंगी आएंगी। खैर, आपको यहाँ ये भी बता देते हैं कि दिनेश लाल यादव निरहुआ ये ऐलान कर चुके हैं कि इस बार तो आएगी आजमगढ़ में तो बीजेपी की ही सरकार, वो भी 400 पार। जी हाँ, इस तरह के नारे दिए जा रहे हैं और बहुत ही दमखम के साथ चुनावी रण में उतर चुके हैं दिनेश लाल यादव निरहुआ। साथ ही साथ आपको हम बता दें कि काफ़ी लोग हैं जो उनका विरोध भी कर रहे हैं। जी हाँ, काफ़ी लोग भी हैं जो ये चाहते हैं कि इस बार सपा को सपोर्ट किया जाए। तो इससे दिनेश लाल यादव निरहुआ को जब ये सवाल पूछा जाता है तो दिनेश लाल यादव निरहुआ कहते हैं कि वक्त आने पर जनता इस सब का जवाब ज़रूर देगी। इस जवाब का इंतज़ार सभी को है। आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए।